Hello guys, welcome to my YouTube channel pro creators. मैं हूं आपका दोस्त कपिल। तो दोस्तों आज हम स्टार्ट करने वाले हैं google ads की क्लास नंबर फाइव। दोस्तों देखिए, इससे पहले मैंने फोर क्लासेस बनाई हैं, उसमें मैंने आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर की हैं google ads की। अगर आपने उन्हें नहीं वॉच किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उन्हें भी जरूर वॉच कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर इस क्लास में हम सीखने वाले हैं नेगेटिव कीवर्ड्स के बारे में। तो लास्ट क्लास में हमने कीवर्ड्स के बारे में थोड़ा डिटेल में जाना था कि कैसे हमें कीवर्ड्स को यहाँ पर डिफाइन करना है अलग अलग तरीके से, लेकिन यहाँ पर मैं आपको नेगेटिव कीवर्ड्स के बारे में बताने वाला हूँ। देखिए, बहुत सारे जो मेरे दोस्त हैं वो क्या करते हैं, जब google ads को लगाते हैं तो वो इस पार्ट को स्किप कर जाते हैं नेगेटिव कीवर्ड्स वाले को। लेकिन दोस्तों इसका आपकी एड पर बहुत बड़ा इफेक्ट पड़ता है जब भी आप अपनी कैंपेन लगाने वाले होते हैं। तो चलिए अभी ज्यादा टाइम ना लेते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए नेगेटिव कीवर्ड्स क्या होते हैं, क्या इनका रोल है, तो आइए इसे जानते हैं। तो देखिए क्या होता है, जैसे कि जब आप अपनी एड्स की कैंपेन को बनाते हैं, ठीक है, आपने अपनी गूगल एड कैंपेन को बनाया, वहां पर आप क्या करते हैं, अपने नॉर्मली आप ब्रॉड मैच कीवर्ड को डालते हैं, ठीक है, जो मैंने लास्ट क्लास में बताया था, broad match, phrase match and exact match keywords. तो ये कीवर्ड्स मैंने लास्ट क्लास में बताए थे, ठीक है। तो वहां से देखिए हम यहाँ पर ब्रॉड मैच कीवर्ड को यूज करते हैं। ब्रॉड मैच क्या होता है, जैसे कि मान लीजिए आपने एक कोर्स बनाया है google ads course, ठीक है, वो आपका कोर्स कौन सा है, वो आपका पेड कोर्स है। लेकिन अगर आपने यहाँ पर अपना ब्रॉड मैच कीवर्ड लगा दिया, जो आपने वहां पर लिख दिया google ads course, ठीक है, तो जब वहां पर देखिए सर्च होगा फ्री google ads course, तब भी आपका वहां पर कोर्स शो कर जाएगा जब कोई सर्च करेगा, ठीक है। लेकिन आपका कोर्स तो पेड है, तो उससे क्या होगा, देखिए आपके उस पर क्लिक नहीं जाएंगे, जब क्लिक नहीं जाएंगे उससे आपका सीटीआर नहीं बढ़ेगा, तो उससे आपकी कैंपेन पर बहुत ज्यादा असर पड़ेगा और उससे आपका जो उसके आरओएस है, मतलब कि जो आपके पैसे लग रहे हैं, ठीक है, जब आपका क्वालिटी स्कोर डाउन होगा तो आपका पैसा भी ज्यादा लगेगा और व्यूज भी कम आएंगे, ठीक है, आपको महंगी पड़ेगी एड मतलब। तो देखिए समझने वाली बात क्या है, मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में यहां पर समझाता हूं कि मान लीजिए आपने ब्रॉड मैच में कीवर्ड लगा दिया google ads course, ठीक है, आपका कोर्स है पेड, लेकिन जब कोई फ्री भी सर्च करेगा फ्री google ads course, वहां पर आपका शो हो जाएगा। तो कैसे आपको यहां पर सर्च होने से रोकना है, जब कोई सर्च करे फ्री google ads course, आपका कोर्स ना शो हो, तो इसी को कहते हैं नेगेटिव कीवर्ड्स, मतलब कि उन कीवर्ड्स को डिलीट कर देना है अपनी कैंपेन से कि उन कीवर्ड पर आपकी एड शो नहीं करनी चाहिए, ठीक है। तो ये होता है नेगेटिव कीवर्ड। तो चलिए सबसे पहले इसके मैं आपको बेनिफिट्स बताता हूं, then आपको कैंपेन में से जाकर बताता हूं कि नेगेटिव कीवर्ड्स को कहां से आपको एलिमिनेट करना है, ठीक है। तो यहां पर देखिए सबसे पहला बेनिफिट इसका क्या होगा, इंप्रूव सीटीआर। अगर आपका सही कीवर्ड पर सही क्लिक होगा उससे आपका क्लिक थ्रू रेट बढ़ेगा, ठीक है। सेकंड चीज, आपका जो इंक्रीज होगा कन्वर्जन रेट, मतलब कि जब सही आपके पास ऑडियंस आएगी, जब वो क्लिक करेगी तो कन्वर्जन ज्यादा होगी। Then उसके बाद इंप्रूव आरओएस, मतलब कि रिटर्न ऑन एड स्पेंड, ठीक है, जो आपने स्पेंड किया है उस पर आपको सही रिटर्न हो पाएगा। Then आपका क्वालिटी स्कोर, यहां पर आपका क्वालिटी स्कोर भी इंक्रीज होगा अगर आप इन नेगेटिव कीवर्ड्स के फंडा को समझ गए और इसे यूज करेंगे। तो चलिए अभी कंप्यूटर स्क्रीन से आपको बताता हूं कि आपको कैसे नेगेटिव कीवर्ड्स को देखना है और कैसे यहां पर अप्लाई करके अपनी कैंपेन को सही तरीके से रन करना है। तो देखिए दोस्तों अभी हम कंप्यूटर स्क्रीन पर पहुंच चुके हैं। तो यहां पर आपको दिखाई दे रहा होगा google ads का यहां पर पूरा इंटरफेस, ठीक है। तो यहां पर मान लीजिए आप एक कैंपेन बनाने वाले हैं या फिर आपने कैंपेन बना ली है, इसमें आपको नेगेटिव कीवर्ड्स का यूज करके उन कीवर्ड्स को एलिमिनेट करना है, ठीक है, अपनी एड से।
तो आपको यहाँ पर देखिए, अगर आप कोई पुरानी वीडियोस देखेंगे तो आपको वहाँ पर बहुत सारी ऐसी वीडियोस दिखाई देंगी जिसमें और ट्रिक बताई गई है कि इधर से जाके आपको कंटेंट पर जाकर कीवर्ड्स का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ से फिर आप ढूंढते रहेंगे कि कहाँ पर अब नेगेटिव कीवर्ड्स, आपको पता नहीं चलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों अभी आपको क्या करना है, यहाँ पर टूल्स एंड सेटिंग्स में जाना है। यहाँ पर देखिए आपको शेयर लाइब्रेरी में थर्ड नंबर पर मिलेगा नेगेटिव कीवर्ड लिस्ट, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो देखिए जैसे अभी यहाँ पर मैं इसे डिलीट करता हूं तो मैं आपको यहाँ पर चीज डिटेल में समझा पाऊंगा, ठीक है। तो चलिए इसे डिलीट कर दिया। तो इस तरीके से आपके सामने ये सारा इंटरफेस होगा, ठीक है, नेगेटिव कीवर्ड लिस्ट का, ठीक है। तो अब जैसे मैंने आपको एग्जांपल के साथ बताया था कि आपने google ads का कोर्स बनाया है जो कि आपका पेड है लेकिन फ्री में आपका सर्च नहीं होना चाहिए, तो आप यहाँ पर एक प्लेलिस्ट बना सकते हैं। देखिए यहाँ पर हमने लिस्ट का नेम यहाँ पर हम लिख देते हैं google ads ही लिख देते हैं, ठीक है, क्योंकि हमारा ये वाला कोर्स है और इसके लिए हम एलिमिनेट करने वाले हैं, ठीक है। पेड लिख दिया मैंने यहाँ पर, ठीक है। तो ये इसका नेम लिख दिया। देन उसके बाद अब आपको ये वाला यहाँ पर कीवर्ड इससे रिमूव करना है, फ्री google ads, ठीक है। एक तो ये रिमूव करना है, then Google ads free course. तो यहाँ पर भी हमने फ्री कोर्स आगे नहीं लिखा, चलिए इसे भी लिख देते हैं, ठीक है। तो जैसे इसको आपको एलिमिनेट करना है, ठीक है, ये दोनों हो गया। देन उसके बाद फ्री google ads ट्रेनिंग, ठीक है। तो इस तरीके से आपने यहाँ पर इसे भी लिख दिया, ठीक है। तो ये हम मान लीजिए आपने ये तीनों लगा दिए। तो अगर देखिए ये तीनों कीवर्ड्स पर आपकी एड शो कर जाती तो हमारा तो यहाँ पर google ads की जो हमने कैंपेन बनाई थी वो पेड वाले के लिए थी, तो यहाँ पर हमारा सीटीआर का उससे क्या होगा, वो डाउन होगा, क्योंकि उस पर क्लिक नहीं हो पाएगा, वहां पर हमने पेड लिखा होगा, लेकिन हमारा यहाँ पर भी शो कर जाएगा जहां पर कोई फ्री के लिए सर्च करेगा। तो अब आप इन कीवर्ड्स को अपनी एड्स पर चाहते हो कि जब ये कीवर्ड सर्च हो तो आपकी एड ना शो हो, ठीक है। आप अपने यहाँ पर अकॉर्डिंग यहाँ पर लगा सकते हैं। तो कैसे लगाना है, किस तरीके से आपको पता चलेगा, देखिए सबसे पहले आपको इसी तरीके से एक सिनेरियो क्रिएट करना पड़ेगा। आपको खुद सोचना पड़ेगा कि कौन सी सर्च पर आपको नहीं शो करनी है। अच्छा, कोई ऐसे सर्च करे तो उसे नहीं शो होनी चाहिए, ठीक है। यहां से ये सबसे सही तरीका है, ठीक है। बाकी एक और तरीका है वो मैं आपको आगे भी बताऊंगा, लेकिन ये बिल्कुल बेस्ट तरीका है कि आप एक ऑडियंस की तरह सोचिए कि कौन से कीवर्ड्स पर आपकी एड नहीं दिखाई देनी चाहिए, ठीक है। तो अभी हमने देखिए, मैं आपको एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूं, अभी हमने इन तीनों को चूज कर लिया, देन आपको यहाँ पर सेव पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर देखिए अभी आपकी ये नेगेटिव कीवर्ड की एक लिस्ट बन चुकी है। तो अब आपने जब कैंपेन बना दी, कैंपेन आपको सिंपली बनानी है, वहां पर आपको जो कीवर्ड्स पर चाहते हैं शो हो वहां पर आपको वो कीवर्ड्स डाल देने हैं, सारी एड को कैंपेन को नॉर्मली बना देना है, ठीक है। देन आपको क्या करना है, फिर यहां पर आकर इस पर टिक करना है और अप्लाई टू कैंपेन। यहां पर अभी कोई कैंपेन बनी नहीं है तो मैंने उसे रिमूव कर दिया, नहीं तो मैं आपको यहां पर समझा पाता। तो यहां पर आपको आपकी कैंपेन नेम शो हो जाएगा, ठीक है। जब आप अप्लाई टू कैंपेन पर करेंगे, देखिए यहां पर भी नो कैंपेन आ रहा है, लेकिन यहां पर आपको कैंपेन शो हो जाएगी। आप जैसे उस पर क्लिक करेंगे देन अप्लाई पर क्लिक कर देंगे तो नेगेटिव कीवर्ड्स आपकी उस कैंपेन पर चलना स्टार्ट हो जाएंगे कि जब ये वाली सर्च होगी देन आपकी एड पर देखिए आपका जो इंप्रेशन है वो यहां पर इन चीजों से जो आई हुई सर्चेज हैं उनको शो नहीं करेगा, ठीक है। तो ये चीज क्लियर है। अब चलिए सेकंड तरीका बताता हूं जहां से आप डायरेक्टली कर सकते हैं इस चीज को। तो देखिए आपको यहां पर जाना है टूल्स एंड सेटिंग्स, देन आपको कीवर्ड प्लानर पर चले जाना है, ठीक है। तो जैसे आप कीवर्ड प्लानर पर जाते हैं तो आपके सामने ये इंटरफेस आ जाएगा। तो देखिए यहां पर आपको डिस्कवर न्यू कीवर्ड्स पर क्लिक कर देना है, ठीक है। यहां पर आप लिख सकते हैं गूगल एंड एड्स, ठीक है। तो इस पर हमने यहाँ पर गेट रिजल्ट पर क्लिक कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जब हमने यहाँ पर क्लिक किया है तो आपके सामने देखिए बहुत सारे कीवर्ड्स शो कर गए हैं। तो अब अगर देखिए आप यहाँ पर अपनी लोकेशन भी चूज कर सकते हैं, जैसे आपने यहाँ पर इंडिया लिखा, तो अब अगर मान लीजिए आपका कोई ऐसा कोर्स है या फिर आपकी कोई ऐसी चीज़ है जिसे आप पर्टिकुलर टारगेट में दिखाना चाहते हैं, तो वो आप यहाँ पर ऑडियंस सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से। अभी मैं इसको नहीं करने वाला हूँ, मैं इसके बारे में डिटेल में आपको आगे बताऊंगा लोकेशन एंड टारगेट कैसे करना है आपको इसको, ठीक है। तो देखिए अभी आपको ये कीवर्ड्स मिल गए, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पर लिखते हैं फ्री Google Ads course, ठीक है। तो हमने इस चीज़ को मैंने आपको सिर्फ एग्जाम्पल के लिए बताया था, हमने यहाँ पर लिखा फ्री Google Ads course, तो इस पर हमारा नहीं शो होना चाहिए, हम ये चाहते हैं, ठीक है। तो इस पर हमने गेट रिजल्ट पर क्लिक कर दिया। तो देखिए यहाँ पर ये इसकी जो रीच है आपको वो देखनी है कि कितनी रीच आपको दिखाई दे रही है, सभी चीज़ें यहाँ पर आपको इस पर नहीं शो करना है। आप यहाँ से भी इस पर डायरेक्टली टिक कीजिए, ठीक है। यहाँ पर मोर पर क्लिक कीजिए, add as negative keyword, broad match, phrase match, exact match, ठीक है। यहाँ पर आप क्लिक करके यहाँ से भी आप इसको नेगेटिव कीवर्ड को ऐड कर सकते हैं अपनी कैंपेन में, अपनी लिस्ट में, ठीक है। जब आप इसको देखिए क्लिक करेंगे, अभी आपने इसको नेगेटिव पे लगा दिया, ठीक। तो देखिए इस तरीके से आपका जो यहाँ से भी आप अपने नेगेटिव कीवर्ड को सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन ये मैं रिकमेंड आपको नहीं करता हूँ। आपको सिर्फ यहाँ से आइडिया लेना है, ठीक है, उस कीवर्ड के बारे में, और आपको वहां पर जाकर लिस्ट बनानी है जिससे कि आपको प्रॉपर पता होगा कि आपने इस कैंपेन के लिए इन इन कीवर्ड्स को यहां पर नेगेटिव कीवर्ड के तौर पर चुना है और इन कीवर्ड्स को एलिमिनेट किया है। तो होप सो दोस्तों अब आपको नेगेटिव कीवर्ड के बारे में डिटेल में पता चल गया होगा। मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से आपको यहाँ पर समझाने की कोशिश की है। तो दोस्तों अगर आपको फिर भी कोई क्वेरी रहती है वो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों आपको ये पूरी सीरीज कैसी लग रही है Google Ads course की, वो भी आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और दोस्तों एक आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूं, मैंने अभी एक और यहाँ पर कोर्स पूरा बनाया हुआ है जो कि टोटली फ्री है, जिसमें मैंने यूट्यूब का फुल कोर्स बनाया है। उसमें यूट्यूब स्टूडियो के बारे में डिटेल में बताया है, जिसमें टेन क्लासेस में आपको सारा क्लियर हो जाएगा यूट्यूब स्टूडियो। एंड उसके बाद जो फोर क्लासेस हैं उसमें मैंने आपको यहाँ पर एडवांस लेवल की चीजें बताई हैं। तो उस फुल कोर्स का लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है, आप वहां से जाकर उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं और डेली एक एक क्लास को देखते रहिए, तो वहां से भी आपको यूट्यूब की पूरी नॉलेज मिल जाएगी। और दोस्तों हमने इस चैनल का नेम प्रो क्रिएटर्स क्यों रखा है, मैं हर वीडियो में आपको बताता हूं ज्यादातर, क्योंकि यहां पर हमने रखा है प्रोफेशनल क्रिएटर। हम हर एक क्रिएटर को बनाने वाले हैं प्रोफेशनल, इसी एम से हमने इस चैनल को किया है स्टार्ट। तो दोस्तों होप सो आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। और दोस्तों ऐसी और भी वीडियोस को देखने के लिए और नेक्स्ट क्लास को वॉच करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट कर लीजिए, तभी आपको नोटिफिकेशन मिल पाएगा। तो चलिए जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को ओके बाय।